UPSC Prelims 2023, ये बहुत tough paper था, score करना बहुत मुश्किल था, इस paper के through मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि एक aspirant, बले ही exam pattern कितना भी tough हो, बले ही paper कितना भी tough आ जाए, compete तो अपने कलीक के साथ मी करना है न, जिनके पास उतना ही time है, तो कैसे एक hard work और smart work के combination से इस exam को crack किया जाए, paper कैसा भी आए, उससे हमें मतलब भी नहीं है, अब यहाँ पे जो question है वो बात कर रहा है Reserve Bank of India के sterilization पे, तो जब मैंने इस question को देखा, तो मैंने ये सोचा, कि हमने साल भर रगड के जो इतना content बनाया, जो आपको इतना content पिंच क या कि पढ़ो पढ़ो, अगर आपने वो content पढ़ा होता, तो क्या आपसे ये question बनता, मैंने क्या पाया, आईए साथ में मिलके देखते हैं, और इसका जवाब आप comment में सारे लोग बताना, इस playlist और इस video series का purpose ये बिलकुल भी नहीं है, कि मैं आपको question दिखाके, answer पढ़ाके आगे बढ़ जाओ, इस series का मतलब है कि आपको सिखा पाऊ, आपकी समझ डेवलप करवा पाऊ, future में आप कैसे इस exam को clear कर पाऊ, अपनी खुद की strategy बना के, ये सिखा पाऊ, तो चलिए देखते हैं, तो दोस्तों, ये है हमारा Indian Economic का पूरा course, यहाँ पे अगर money and banking module में आप जाओगे, money and banking module में, जब आप ढूंडोगे आर्बे स्टरिलाइजेशन को, तो दोस्तों, आपको ये 18 मिनिट का एक वीडियो दिखेगा, अगर आपने इस वीडियो को बार बार revise किया होता, तो ये question आपसे बनता की नहीं, आईए देखते हैं, मगर dollar खरीदने के कारण, क्योंकि money supply market में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो हमारा जो Indian economy है, उसमें inflation बढ़ जाएगा, और ये inflation इस range से अगर भार गया, तो इसको भी तो curtail करना पड़ेगा न, तो बस, अगर आप ये समझ गए, तो आप ये भी समझ जाओगे कि inflation आया था, क्योंकि, rooty को दे के dollar खरीदने की कोशिश कर रही थी, Reserve Bank of India, और वो इस ले कर रही थी, क्योंकि हमारा पर excessive inflow हो गया था, dollar का, तो इस bond के through, हम हमारे market में inflation को कम करने की कोशिश करेंगा, अब आप पूछोगे, ये कैसे किया जा सकता है, बहुती आसान है, तो inflation पे कैसे फरक पड़ेगा, ये ऐसे फरक पड़ेगा, जैसे आपने open market operations के बारे में मेरे साथ पढ़ा है, open market operation में क्या होता है, पोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोश का होना, चुनियत बुर्दी IAS Academy को और करे अपने UPSC and PCS का सपना साकार, झाल, झाल, झाल